चलिए गाइस, आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं लो एकेडमिक्स अगर आपका है, टेंथ में कम मार्क्स, ट्वेल्थ में कम मार्क्स, ग्रेजुएशन में भी किसी भी वजह से आपके कम मार्क्स आए हैं और आपको लगता है कि सर एकेडमिक्स बहुत ही लो है, एमबीए हम कर पाएंगे भी या नहीं, अच्छे कॉलेजेस हमें मिल पाएंगे भी या नहीं, आ, तो आज के वीडियो में थोड़ी सी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप तक मैं शेयर करना चाहता हूं और ये कहीं ना कहीं एक मोटिवेशनल वीडियो रहेगा, क्योंकि लो एकेडमिक्स के साथ भी अगर आपका लो एकेडमिक्स है, लेकिन ये किसी भी तरीके से जस्टिफाई नहीं है कि आप इंटेलिजेंट नहीं हैं। बहुत सारे बच्चों को मैं ऐसे जानता हूं जिनके एकेडमिक्स बहुत ही लो रहा है, लेकिन एमबीए में बहुत ही शानदार कॉलेजेस उनको मिले हैं। तो अब क्या कर सकते हैं आप, इंडिया में कई ऐसे कॉलेजेस हैं जो लो एकेडमिक्स होने के बावजूद भी आपको एडमिशन प्रोवाइड करा देते हैं। सिर्फ एकेडमिक्स ही लो है ना, हो सकता है अदर जगह आपका अच्छा अचीवमेंट हो। मेरी प्रोफाइल वाली टिप देखी थी ना, एमबीए प्रोफाइल कैसे स्ट्रॉन्ग करें, वहां पर मैंने बताया था लो एकेडमिक्स होने के बावजूद भी वो कौन सी सारी चीज़ें करें जिससे आपकी प्रोफाइल स्ट्रॉन्ग हो सकती है। प्लीज़ बच्चा, हाईली रिकमेंड करूंगा वो वीडियो ज़रूर देखें। MBA profile by Sunil Adhikari डालेंगे तो वो वीडियो आपको मिल जाएगा। छोटा सा वीडियो है लेकिन आपकी लाइफ चेंज वो कर सकता है। चलिए आज के वीडियो में, अच्छा वो कॉलेजेस जहां पर कम एकेडमिक्स होने के बाद भी एडमिशन मिलने के चांसेस हैं, उनकी लिस्ट, छोटी सी ये लिस्ट है लेकिन इंपॉर्टेंट कॉलेजेस हैं जिसको आप टारगेट कर सकते हैं, लिस्ट को नोट डाउन कर सकते हैं। एक काम करना है, इन सभी कॉलेजेस की ऑफिशियल वेबसाइट में जाना है ताकि आपको ये एग्जैक्टली पता लग सके आ, कि एंट्रेंस की परसेंटेज कितनी मैटर करती है और अदर चीज़ों की परसेंटेज कितनी मैटर करती है। बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जो हंड्रेड परसेंट एंट्रेंस के बेसिस पर आपका एडमिशन देते हैं। टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन अचीवमेंट सब साइड में, सिर्फ एंट्रेंस में कितना अच्छा आपने परफॉर्म करा है, इनमें से ज़्यादातर वो कॉलेजेस हैं जो कि एंट्रेंस बेस्ड आपको एडमिशन प्रोवाइड कराते हैं। समझ में आ रहा है? तो ये हो गए नॉन प्रोफाइल बेस्ड कॉलेजेस। फिर भी मैं हाईली रिकमेंड करूंगा इन सब के ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर एक बार और कंफर्म कर लें कि उस एंट्रेंस की परसेंटेज कितनी है। अगर 80-90 है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि सिर्फ 10 या 20% ही एकेडमिक्स को देखा जा रहा है। वहां पर अगर 90% एंट्रेंस है तो आपको एंट्रेंस में जी जान लगानी है उस एंट्रेंस को क्रैक करने की। और हाँ, आप कर सकते हैं। टेंथ में कितना भी ख़राब थे, ट्वेल्थ में कितने भी ख़राब थे, हो सकता है अच्छे टीचर्स ना मिले हों, हो सकता है अच्छे आ, कोई गाइड करने वाला ना मिला हो, लेकिन अब वो सिनेरियो चेंज हो चुका है, आपका आईक्यू डेवलप्ड हो चुका है। आप अच्छी कोचिंग के थ्रू अगर इस एमबीए एंट्रेंस की तैयारी करते हैं तो आपको अच्छे कॉलेजेस मिलने की पूरे पूरी प्रोबेबिलिटी है, चांसेस है। समझ में आ रहा है? तो कॉन्फिडेंस हाई रखेंगे, पॉजिटिव रहेंगे, राइट। चलिए Xavier school of management XLI Jamshedpur, one of the top ten colleges में आता है नॉन आइम्स में, राइट। तो यहाँ पर नॉन प्रोफाइल बेस्ड एडमिशन में ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिलती है। दोनों कई कॉलेजेस ऐसे हैं जहां पर प्रोफाइल बेस्ड भी एडमिशन होता है, नॉन प्रोफाइल बेस्ड भी एडमिशन होता है, तो वो उनके ऑफिशियल वेबसाइट से आपको पता लग जाएगा। एमडीआई गुड़गांव हो गया बच्चा, एफएमएस दिल्ली, जी हाँ एफएमएस दिल्ली भी स्पेसिफिक एंट्रेंस में ज़्यादा फोकस करता है। IIFT Indian Institute of Foreign Trade New Delhi, NITIE Mumbai बहुत ही फेमस, नीति मुंबई बहुत ही फेमस हमारा इंस्टीट्यूट है। Symbiosis Institute of Business Management Pune, NMIMS Narsee Monjee Mumbai बहुत ही famous, four A school Delhi, IMT Ghaziabad, IIT Bombay, IIT Delhi, IIT Bombay, ये भी नॉन प्रोफाइल बेस्ड कॉलेजेस में ही आएंगे बच्चा। यहाँ पर एंट्रेंस में ज़्यादा तवज्जो दी जाती है। आईआईटी दिल्ली जैसे मैंने आपको बताया, Xavier Institute of Management Bhubaneswar campus, Amity University Noida, Welingkar Institute Mumbai. तो ये कुछ अच्छे चुनिंदा कॉलेजेस हैं बच्चा। इनके अलावा और भी थोड़ी बहुत रिसर्च करेंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा, जो कि लो एकेडमिक्स को भी प्रेफरेंस देते हैं। अगर आपके एकेडमिक्स लो है तब भी आप इन कॉलेजेस को ट्राई कर सकते हैं। तो घूम फिरा के मैटर क्या चीज़ करती है, मैटर करेगा एंट्रेंस। एंट्रेंस में कितना अच्छा परफॉर्म करते हैं, उसके लिए बिल्कुल भी लीनियंट नहीं होना है, एकेडमिक्स की तरफ ध्यान नहीं देना है, एंट्रेंस में कैसे अच्छे मार्क्स लाने हैं, सारा फोकस आपका वहां पर होना चाहिए। एक अच्छी कोचिंग ज़रूर ज्वाइन करें। कोचिंग इंस्टीट्यूट कौन से हैं उसके ऊपर भी मेरा जस्ट वीडियो लॉन्च हुआ है, वो देखना मत भूलिएगा। MBA coaching institute by Sunil Adhikari YouTube में डालोगे तो वो वीडियो मिल जाएगा। कोशिश करूंगा आई बटन में डाल दूं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूं, फिर भी सर्च करोगे तो हर चीज़ अवेलेबल है यूट्यूब में, मेरे वीडियोस भी अवेलेबल हैं और भी बहुत ही शानदार कंटेंट क्रिएटर्स हैं, उनके वीडियोस भी अवेलेबल हैं जो कि आपको सरल भाषा में समझाते हैं कि क्या करना है और क्या नहीं। मेरी तरफ से हंड्रेड परसेंट आपके लिए एफर्ट रहती है ताकि मैं सरल भाषा में, मेरा टारगेट ये रहता है कि मैं उन बच्चों तक पहुंच पाऊँ जहां जिन तक बड़े क्रिएटर्स नहीं पहुंच पाते, जो ऐसे बच्चे हैं जिनको इतनी अवेयरनेस नहीं है कि एमबीए के लिए कौन सा एंट्रेंस है, अगर वो कोई स्पेसिफिक एंट्रेंस है तो उसको कैसे क्रैक करना है, कैसे तैयारी करनी है, कैसे एडमिशन लेना है। तो सरल भाषा तक, सरल भाषा में उन बच्चों तक पहुंच पाऊँ, यही मेरा उद्देश्य रहता है, ऑब्जेक्टिव रहता है। तो बच्चा ये थे लो एकेडमिक्स कॉलेजेस जिनको आप टारगेट कर सकते हैं। मेरी एफर्ट, मेरा समझाने का तरीका आपको पसंद आया है तो एक छोटा सा काम करना है आपको, ये वीडियो को उस बच्चे के साथ ज़रूर शेयर करें क्योंकि आपकी तरह आपका ही भाई है, आपका ही फ्रेंड है जो कि कहीं उलझन में है, एमबीए करना है लेकिन समझ में नहीं आ रहा कैसे करे, कब करे, तो मेरे एमबीए रिलेटेड वीडियोस उनके साथ आप शेयर कर सकते हैं। छोटी सी रिक्वेस्ट है, उम्मीद करता हूं आप इस रिक्वेस्ट पे अमल करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मेरा नाम है Sunil Adhikari. Till then take care, good bye. पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.